दरवाजा अंदर से बंद था और बाहर से नौकर, दोस्त, परिवार के लोग दरवाजा खटखटा रहे थे। फोन पर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था। बहन जब दरवाजा तोड़कर अंदर पहुंची तो उसने अपने भाई को जिस हालत में देखा उसे देखकर सन्न रह गई। पुलिस आई और उसने अपनी जांच शुरू की तो उसे ये मामला आत्महत्या का लगा, जबकि देखने वालों का यह भी कहना था कि शरीर पर चोट के निशान है और एक अच्छा खासा हेल्दी नौजवान जिसका करियर और फ्यूचर दोनों ही सोने की कलम से लिखा गया हो, वो आखिर ऐसे सुसाइड क्यों करेगा। देखते ही देखते ये मामला नेशनल मीडिया की सुर्खियां बन गया।
इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है, दुखद और चौंकाने वाली खबर है। Film actor sushant singh rajput
Sushant Singh Rajput
Sushant Singh Rajput is no more.
has uh, committed suicide.
ने अपने घर में आत्महत्या कर ली है।
इस मामले में एक बड़े और गहरी षड्यंत्र की बू आने लगी। हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड के फेमस कलाकार सुशांत सिंह राजपूत के मर्डर मिस्ट्री की। ये हत्या थी या फिर आत्महत्या, ये मर्डर मिस्ट्री आपस में ही उलझी हुई थी। तो आइए समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर सुशांत सिंह राजपूत की मौत कैसे हुई। बने रहिए हमारे साथ वीडियो में बिल्कुल आखिर तक। सुशांत सिंह राजपूत की मर्डर मिस्ट्री काफी कंट्रोवर्शियल है और इसमें पुलिस की इन्वेस्टिगेशन बेसिकली कुछ पॉइंट्स को लेकर है, जिनमें से एक है नेपोटिज्म, यानी इंडस्ट्री में उनकी फिल्मों और काम ना मिलने को लेकर। दूसरा है उनके पर्सनल रिलेशन, दोस्त, यार, लव अफेयर, फैमिली रिलेशन। तीसरा है उनके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस, उनका पैसा कितना आया, कब कहां कितना खर्च हुआ, इसको लेकर भी इन्वेस्टिगेशन चला। शुरुआत में पुलिस ने 30 प्रमुख लोगों से पूछताछ की और बाद में पुलिस ने इस मामले में 6 अहम लोगों पर फोकस भी किया। इनमें से 2 रसोइया, एक हाउसकीपिंग और सुशांत का वो दोस्त था जो 14 जून 2020 इंसिडेंट के टाइम पीरियड में क्राइम स्पॉट पर ही मौजूद था। इसके अलावा मुंबई में ही रहने वाली सुशांत सिंह राजपूत की बहन और वो व्यक्ति जो सुशांत सिंह राजपूत के रूम की चाबी बनाने के लिए बाहर से बुलवाया गया था, ये वो लोग थे जिन्होंने सुशांत की बॉडी को सबसे पहले देखा। इन सभी लोगों से पुलिस ने गहन पूछताछ की, एक ही सवाल को अलग-अलग एंगल से पूछा। इस पुलिसिया पूछताछ से जो फैक्ट निकलकर सामने आया वो ये था कि इन सभी के बयान एक जैसे ही थे, कोई एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर रहा था, यानी उनके बयानों में पुलिस को शक करने लायक कुछ नहीं मिला। कोविड नाइनटीन के वर्ल्ड वाइड क्राइसिस के तहत लॉकडाउन चल रहा था, घर से बाहर निकलना मना था, इसीलिए सुशांत सिंह राजपूत का डेली रूटीन भी डिस्टर्ब हो गया था। इसके अलावा सुशांत सिंह राजपूत के बांद्रा वेस्ट स्थित घर से 14 जून 2020 से लगभग एक हफ्ते पहले रिया चक्रवर्ती उन्हें छोड़कर गई थी। ये इंसिडेंट भी उन्हें परेशान कर रहा था और इसके चलते उनका मूड स्विंग हो रहा था। इस वीडियो को आगे भी जारी रखेंगे, लेकिन नए साथियों से कहना चाहते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर दें।
उस दिन सुबह जब बार बार दरवाजा पीटने और फोन करने के बाद भी भीतर से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला तो सुशांत सिंह राजपूत की बहन और दूसरे लोगों ने चाबी वाले को बुलवाया। जब चाबी वाले ने दरवाजे को खोला और लोग कमरे में भीतर की तरफ देखने लगे तो उन्होंने देखा कि सुशांत सिंह राजपूत के पैर बेड के दूसरी तरफ बाहर लटक रहे हैं और वो बेड के ऊपर फंदे से लग रहे थे। बहन ने यह सीन देखा तो उसने सबसे पहले यह कोशिश की कि शायद सुशांत की जान बच जाए। उन्हें फंदे से उतार लिया गया। उतारते वक्त फंदा काफी टाइट कसा था, इसलिए फंदे को कैंची से काटा गया, जिस दौरान कुर्ते का कपड़ा कट गया था। इसके बाद पुलिस को कॉल किया गया। पुलिस ने जांच करके यह कंफर्म किया कि दरवाजे के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की गई है, ना ही दरवाजे के अलावा रूम में एंटर होने या बाहर निकलने का कोई रास्ता था। पुलिस ने सुशांत सिंह राजपूत की मौत को सुसाइड कहा। इसके पीछे जो लॉजिक दिया गया था उसके अकॉर्डिंग सुशांत सिंह राजपूत के बेड से पंखे की मोटर की हाइट लगभग पांच फुट ग्यारह इंच थी। सुशांत सिंह राजपूत की खुद की हाइट पांच फुट दस इंच थी। बेड के ऊपर लगा पंखा भी बेड के दूसरी तरफ वाले हिस्से के ऊपर फिट था, यानी फांसी लगाने के लिए सुशांत सिंह राजपूत के पास उनकी हाइट और बेड के बीच केवल एक ही इंच का गैप था। तब पुलिस का कहना था कि उनके जो पैर थे वो बेड से बाहर की तरफ थे, इसलिए पर्याप्त गैप मिल गया। तो ये थी कमरे के अंदर बेड, स्टूल और सुशांत की बॉडी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन। सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हुई तस्वीरों को देखकर लोगों का कहना था कि बॉडी पर चोट के निशान थे, लेकिन सुशांत सिंह की ऑटोप्सी पांच डॉक्टर्स ने मिलकर की और उन्होंने कहा कि शरीर पर किसी भी तरह के चोट के निशान ही नहीं थे, ना ही उनकी बॉडी पर स्ट्रगल के कोई निशान थे। इतना ही नहीं, सुशांत की उंगलियों के नाखून भी एकदम क्लीन थे। सुशांत के शॉर्ट्स और टी शर्ट पर भी कोई स्ट्रगल मार्क नहीं था। इसके बाद इस मामले में एक डाउट यह भी था कि शायद उन्हें खाने पीने में कोई बेहोशी की दवा, केमिकल या फिर जहरीली चीज दे दी गई हो और फिर बेहोशी की हालत में कातिल ने उन्हें फंदे पर लटका दिया हो। इसे लेकर पुलिस और पीएम करने वाले डॉक्टर का कहना था कि यदि व्यक्ति को कुछ खिलाया पिलाया गया है तो वो जांच में सामने आ जाता। शुरुआती जांच में ऐसे व्यक्ति के शरीर पर उस दवा, केमिकल या पॉइजन से रिलेटेड सिम्टम्स आ जाते हैं। बॉडी का कलर चेंज हो जाता है, बॉडी से दवाई, केमिकल या पॉइजन की स्मेल आने लगती है और बॉडी में इंटरनल ऑर्गन्स चेंज हो जाते हैं। दूसरा, मृतक के पेट की विसरा जांच रिपोर्ट में भी फैक्ट आ जाते हैं। हमारे शरीर में एक थैली होती है जिसमें हमारे द्वारा खाया गया भोजन इकट्ठा होता है। अगर कोई व्यक्ति किसी तरीके की दवाई, केमिकल या पॉइजन का सेवन करता है या उसे धोखे से या जबरदस्ती खिलाया जाता है तो मरने के बाद ऑटोप्सी के टाइम पर डॉक्टर डाउट होने पर कॉज ऑफ डेथ का पता लगाने के लिए उस थैली में से उसके द्वारा खाए गए लास्ट मील के सैंपल्स को कलेक्ट कर लेते हैं। फिर उसे एक लिमिटेड टाइम पीरियड तक केमिकल में रखा जाता है। फॉरेंसिक लैब की केमिकल में रखे इस पदार्थ की जब जांच होती है तो उसमें पता लगता है कि जिसकी डेथ हुई है उसने आखिरी में क्या भोजन किया था और उसमें क्या मिलाया गया था। इस इन्वेस्टिगेशन का एक साइड ये भी था कि सुशांत सिंह राजपूत की प्रोफेशनल लाइफ को लेकर भी जांच पड़ताल चल रही थी। सुशांत सिंह राजपूत के फिल्मी करियर की शुरुआत यशराज फिल्म के बैनर तले हुई।
जिसमें शुद्ध देसी रोमांस में उन्होंने काम किया। इसके लिए सुशांत सिंह राजपूत और यशराज बैनर के बीच तीन फ़िल्मों को लेकर एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ और इस कॉन्ट्रैक्ट में सुशांत को उनकी पहली फ़िल्म का मेहनताना तीस लाख दिया जाना था। अगली फ़िल्म के हिट होने पर साठ लाख और इसके बाद तीसरी फ़िल्म के हिट होने पर एक करोड़ दिया जाना था। लेकिन फ़िल्म के हिट होने का डिसीज़न यशराज बैनर ही लेगा। पहली फ़िल्म शुद्ध देसी रोमांस हिट हो गई, इसके बाद ए डिटेक्टिव ब्योमकेश बख्शी, जो कि बहुत अधिक नहीं चली। लेकिन पुलिस को सौंपे गए कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग इस फ़िल्म के लिए सुशांत सिंह को पूरे एक करोड़ दिए गए थे। लेकिन तीसरी फ़िल्म के आने के पहले सुशांत सिंह राजपूत के पास दूसरे बड़े प्रोडक्शन हाउस के ऑफर्स आने लग गए, जिनमें संजय लीला भंसाली जैसे प्रोड्यूसर भी थे। लेकिन कॉन्ट्रैक्ट की वजह से सुशांत उन ऑफर्स को एक्सेप्ट नहीं कर सकते थे, जबकि उनके साथ इंडस्ट्री में आए कलाकार आगे बढ़ गए, जैसे कि रणवीर सिंह। अब सुशांत को यह लगने लगा कि इस कॉन्ट्रैक्ट की वजह से उसे फ़ायदे की जगह नुकसान हो गया है। यशराज बैनर की सुशांत को लेकर जो तीसरी फ़िल्म बननी थी, वो शेखर कपूर डायरेक्ट करने जा रहे थे। उसका नाम था पानी। लेकिन शेखर कपूर और यशराज के मालिक उदय चोपड़ा के बीच कुछ क्रिएटिव मैटर्स को लेकर प्रॉब्लम क्रिएट हुई और फिर ये फ़िल्म टलती ही चली गई। फाइनली सुशांत ने कॉन्ट्रैक्ट तोड़ते हुए दूसरे ऑफर्स को एक्सेप्ट किया। पीके फ़िल्म की, जिसका रिज़ल्ट ये हुआ कि यशराज बैनर ने अपनी फ़िल्म का प्रोजेक्ट ही बंद कर दिया। इसका सुशांत सिंह राजपूत को काफ़ी झटका लगा, क्योंकि वो बेहतरीन डायरेक्टर शेखर कपूर के साथ काम करना चाहते थे। इस फ़िल्म का प्लॉट भी बहुत अच्छा था और सुशांत सिंह राजपूत को अपने करियर से रिलेटेड काफ़ी उम्मीदें भी थी, लेकिन ये फ़िल्म नहीं बन पाई। शायद सुशांत सिंह राजपूत के डिप्रेशन में जाने की ये भी एक वजह हो सकती है। आज के वीडियो में इतना ही। हमने आपके सामने सुशांत सिंह राजपूत की मौत वाले इंसिडेंट्स रिलेटेड सर्कमस्टेंसेस और इंफॉर्मेशन आपके सामने रखी है। साथ ही सुशांत सिंह राजपूत की प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड फैक्ट भी रखे हैं। तो आपका इसके बारे में क्या कहना है कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।